बिल्कुल bhaiya ji बन के आए हैं आज आप।
जी जी, पूरा गमछा वमछा और पूरा bhaiya ji की तरह से आया हूँ मैं आपके दरवाजे पे।
इसमें आपकी रॉबिन हुड इमेज है।
रॉबिन हुड नहीं है, उसका बाप है वो।
आप कॉफ़ी वाले एक्टर हैं या चाय वाले एक्टर?
देखिए, मैं लंच तक चाय वाला हूँ।
जी। आपके बाबूजी ने आपका नाम मनोज कुमार एक्टर के नाम पे रखा क्योंकि वो उसके उनके फ़ैन थे।
एक्टर के नाम हाँ, मनोज जी के नाम पे रखा था। तब शायद मैं अकेला ही मनोज था बिहार में, लेकिन उसके बाद इतने मनोज हुए, इतने मनोज हुए कि आज मनोज पंचर वाला, मनोज चंपारण मीट वाला, मनोज लिट्टी वाला।
जी। देखिए manoj bajpayee तो एक ही है।
<laughs> वो तो ठीक है।
जुनून में जिद ज़रूरी है या पागलपन ज़रूरी है?
मैं तो माँ से इतनी मार खाई है सिर्फ ज़िदपने के कारण।
जी।
जी, मेरी माँ मारती रहती थी, मैं हटता नहीं था। आप सोचिए, मेरे निशान पड़ जाते थे।
राम गोपाल वर्मा या अनुराग कश्यप? कोंकणा सेन शर्मा या तब्बू? मैं नेताओं का किसी का नाम नहीं लूँगा कि कौन सा।
नहीं, चुनाव का माहौल है, देखो आचार संहिता लगी हुई है अमीश।
हाँ बिल, बिल्कुल मैं तो मैं नेता का नाम ही नहीं लूँगा इसलिए इसलिए आपसे पूछ रहा हूँ।
अभी राजनीति वाली बात अमीश करेंगे और मैं इस अंधेरे में गायब हो जाऊंगा।
नमस्कार, ट्रेंडिंग विद अमीश के एक और एडिशन के साथ मैं आपके समक्ष हाजिर हूं और आज मेरे साथ इस एडिशन में एक ऐसी शख्सियत है जिनको मुझे लगता है कि कोई परिचय की तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन उनके बारे में हर कोई जानना सुनना बहुत पसंद करता है। बड़े डाउन टू अर्थ हैं और जिस तरह की उन्होंने काम किया है या फिर कहें तो जिस तरह की फिल्में करी हैं, वो अपने आप में उन्होंने अपना अपना बॉलीवुड में एक अपना नाम और मुकाम बनाया है। मेरे साथ मौजूद हैं, मैं कहूँगा कि हर दिल अजीज़ manoj bajpayee साहब। मनोज भाई, आपका अभिनंदन है।
धन्यवाद।
देखिए, मैं बड़े सारी पॉलिटिकल इंटरव्यूज़ करता हूँ, अभी पीछे प्रधानमंत्री का इंटरव्यू करके आया था, और लेकिन आपका इंटरव्यू करने को मैं अपने लिए एक लर्निंग एक्सपीरियंस मानूंगा, क्योंकि मुझे लगता है कि आप ज़मीन से उठ के आए और आपने अपना एक मुकाम बनाया।
जी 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 जी, thank you. जी जी,
इसके लिए सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई।
thank you.
आप जहां से आए और जहां पहुंचे, बहुत विरले लोग होते हैं जो मेहनत मशक्क़त करके, देखिए मेहनत बहुत लोग करते हैं लेकिन ईश्वर की कृपा जो है वो कम लोगों पे हो पाती है और आप पर वो हुई।
जी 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 जी
1993 में आपने अपना फिल्मी करियर शुरू किया और आज यहाँ तक आप पहुँचे।
जी।
कभी जीवन में सोचा था ट्रेन में बैठते हुए, बस में आते हुए कि manoj bajpayee आज इस मुकाम तक पहुंचेगा कि लोग भी बोलेंगे कि भाई कमाल हो गया?
नहीं नहीं यार, मैं बिल्कुल नहीं सोचा था ये। हम तो थिएटर कर रहे थे दिल्ली में और शेखर कपूर जी के कहने पे हम लोग मुंबई आए और बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि हम दस फिल्म भी कर पाएंगे। और आज अचानक से मुझे पता चलता है कि मैंने सौ प्रोजेक्ट का मैं हिस्सा हो चुका। तो एक चमत्कार है मेरे जीवन में। बिल्कुल सही कहा आपने, मेहनत तो, तो हर कोई करता है, आ, लेकिन कहीं ना कहीं एक चमत्कार हुआ। मेरे साथ के तीस साल गुजर चुके और सौ सौ प्रोजेक्ट हो गए और लोग लोगों से प्यार लगातार मिलता मिलता रहा है। आ, चाहे भले ही कितनी भी कठिनाई आई, लेकिन ऊपर वाले ने जो है हमेशा जो है वो वापस से उठ करके दौड़ने की ऊर्जा दी, शक्ति दी और तभी यहाँ तक मैं पहुँच पाया हूँ। इसको आ, जो भी अचीवमेंट किसी का भी हो, चाहे मनोज बाजपेयी का हो, उसमें भाग्य एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, बहुत ज़्यादा।
बिल्कुल सही। आप मानते हैं भाग्य को?
और और मेरा अपना मानना है कि अगर आपको दम है कि आपके करने से हो रहा है तो कभी सोच के देखिएगा कि आपके करने से पहले कुछ नहीं हो रहा था और अचानक से चीज़ें क्यों हो रही हैं। तो जवाब उसी में छुपा है, आपके जीवन में ही छुपा है। आ, आ, लेकिन इंसान की प्रवृत्ति ऐसी होती है कि जब वो अच्छा करने लगता है तो उसको लगता है उसके ही करने से सब कुछ हो रहा है, और जब बुरा समय आता है तो उज्जैन के महाकाल के दरवाजे पे पाया जाता है।
जी जी सही बात है।
<laughs> तो अगर वो दरवाजे पे लगातार खड़े खड़े होता रहे हर परिस्थिति में तो शायद चीज़ें और आसान हो जाए।
तो आप भाग्य को भी मानते हो, विधाता को भी मानते ही हो, कर्म फल भी मानते हो।
कर्म, हाँ, विधाता को मानता हूँ, कर्म फल भी मानता हूँ और कर्म भी, कर्म में भी विश्वास रखता हूँ। ये देखिए जो लिखा है वो तो होगा। मैं आ, बड़ा पॉपुलर सा श्लोक है जो गीता से हर कोई वाच देता है, सुना देता है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। तो आपके हाथ में तो सिवाय कर्म के कुछ है नहीं, प्रभु ने दिया ही नहीं है। और ऊपर वाला कहता भी है और ज्योतिष में भी कहते हैं कि बीस प्रतिशत आपको दिया गया है जो आप काम से और अपनी आदत से चीज़ों को बदल सकते हैं, बीस प्रतिशत। तो बीस प्रतिशत जो हाथ में है उसको तो हम कम से कम इस्तेमाल कर लें कि हम कुछ बदल पाएँ। तो उसी कड़ी में भगवान ने एक और चीज़ दी मेरे साथ में कि मेहनत करने की अथाह ऊर्जा, कभी ना टूटने की शक्ति, जिसके कारण मैं यहाँ तक पहुँच पाया।
ये मेहनत तो बहुत ज़रूरी है। अच्छा एक बात बताइए, ये सौवीं फ़िल्म ही आपको अपनी वाइफ की फ़िल्म करनी थी?
<laughs> नहीं।
ये ये क्या आपने मन में सोच रखा था या फिर ये विधि का विधान था, या आपकी धर्मपत्नी ने बोला था कि सौवीं फ़िल्म तो मैं बनाऊंगी, प्रोड्यूस करूंगी तुम्हारी?
<laughs> नहीं नहीं, देखिए क्या है, उसमें सब कुछ जो है आ, सब सारी चीज़ें बनती चली गई। और पूर्व सिंह कार्की हमारे फिल्म के डायरेक्टर हैं, उन्होंने मेरी कहानी पे अपना दिल, अपने मेरी कहानी पे दिल दे बैठे, वो मेरी उन्होंने मेरी कहानी ले ली।
जी। बिल्कुल bhaiya ji बन के आए हैं आज आप।
जी जी, पूरा गमछा वमछा और पूरा bhaiya ji की तरह से आया हूँ मैं आपके दरवाजे पे। आ, <clears throat> लेकिन आ, सारा सेटअप हम कर रहे थे, फिर ओसवाल ग्रुप के लोग वो प्रोडक्शन में आ रहे थे, तो शैल और समीक्षा ने कहा कि हम प्रोड्यूस करना चाहते हैं आपके साथ, तो उनके साथ पुराना संबंध उनके पिताजी के साथ, तो मैंने कहा ठीक है आप लोग कीजिए। फिर विनोद भानुशाली जी आ गए जिन्होंने बंदा की थी प्रोड्यूस, कि भाई मैं भी रहूँगा, मैंने कहा आप भी आ जाइए। मैं डायरेक्टर, राइटर, एडिटर, ये साउंड, सारी टीम मैंने बंद।
एक बंदा काफ़ी आपकी बड़ी शानदार फ़िल्म थी मतलब बहुत मतलब आपने ऐसी पहली फ़िल्म थी जो ओटीटी पे आई और उसको थिएटर में रिलीज़ करना पड़ा।
बहुत बहुत धन्यवाद। थिएटर जी
शानदार शा, मतलब शानदार फ़िल्म थी वो।
जी जी जी
और देखिए हम जो पत्रकार होते हैं ना ये बड़े कंजूस होते हैं तारीफ़ नहीं करते।
जी, तारीफ़ नहीं करते।
और ये और मैं ये बात मानता हूँ और इतनी कंजूसी करते हैं ना हम किसी नेता की तारीफ़ नहीं करते हमको क्रिटिसाइज़ करना है हमें एक्टर को भी क्रिटिसाइज़ करना है।
जी जी। जी जी हाँ।
हम आ, हम क्रिटिसाइज़ करने को अपना राइट मानते हैं लेकिन मुझे लगता है कि आज के युग के अंदर यू शुड देखो नेगेटिविटी हर जगह है आपको पॉजिटिविटी रखनी चाहिए जिस व्यक्ति ने अच्छा काम किया और वो काम आपको बोलना चाहिए।
जी जी। हम्म जी। जी जी जी। जी जी।
मेरे एक बॉस होते थे एक कहानी बताना चाहता हूँ थोड़ी दो सेकंड।
हाँ जी सुनाइए, हाँ सुनाइए सुनाइए।
तो मैंने उनसे पूछा कि भाई पत्रकारिता में आया हूँ तो सबसे बड़ा रूल क्या है पत्रकारिता का?
जी।
तो उन्होंने बोला कि amish devgan जिसकी फ्रंट पेज पे स्टोरी है वही उस दिन का बॉस है।
हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
तो बोला इसमें कोई गोले मत रखना कि आज तुम जो हेडलाइन जो पत्रकार हेडलाइन लेके आया है वो उस दिन का बॉस है।
जी जी जी।
उस बात को रियलाइज़ करना जब भी मन में कभी धारणा है तो इस बात को सोच लेना। और मैंने उस बात को गांठ बांधा।
जी। हम्म हम्म।
चाहे और आज मुझे तेईस साल हो गए हैं और मुझे लगता है कि मैं उसको बहुत ही निष्पक्षता के साथ फॉलो करता हूँ।
जी जी। जी जी।
लेकिन आप अपनी बात कर रहे थे और क्या आपको लगता है कि आप एक सवाल बड़ा लाइट ही सवाल है कि आप कॉफ़ी वाले एक्टर हैं या चाय वाले एक्टर हैं?
देखिए मैं लंच तक चाय वाला हूँ।
जी।
<laughs> लंच के बाद मेरी फास्टिंग शुरू होती है।
अच्छा।
तो फास्टिंग जब शुरू हो जाती है तो ब्लैक कॉफ़ी या फिर ग्रीन टी, ये दो चीज़ें हैं जो मेरे फास्टिंग के साथ में बिल्कुल सामंजस्य है उनका।
अच्छा।
तो ये दो चीज़ें मैं लेता हूँ। नहीं तो जब तक मैं खा सकता हूँ वो दो ढाई बजे तक, उस समय तक मैं मसाला चाय अदरक के साथ में और
अदरक कूट के मतलब वो।
हाँ बिल्कुल कूट के, मतलब मसाला चाय मुझे बहुत पसंद है। कम दूध, हाँ दूध ज़्यादा दूध नहीं होनी चाहिए, फिर चाय का मज़ा चला जाता है।
कम दूध।
तो आ, उस हाँ कड़क चाय पीना मुझे बहुत पसंद है।
कड़क चाय पसंद है। तो मतलब आप चाय वाले हैं लेकिन और शाम के बाद कौन से वाले हैं?
नहीं, शाम के बाद अमूमन किसी किसी का नहीं हूँ मैं। आ, मैं आ,
पार्टी वार्टी पे जाना आपको पसंद नहीं है।
हाँ ये तो सभी जानते हैं कि मैं पार्टियों में जाता नहीं हूँ। मैं आ, मेरी मेरी ज़िंदगी दस बजे थम जाती है। दस बजे आ, मैं सो जाता हूँ। आता
तो शाम को भी चाय पीते हैं कुछ और भी पी लेते हैं?
नहीं, मैं वो जो जिसकी बात आप कर रहे हैं वो तो आ, बहुत कम होता है जब आप दोस्तों के साथ बैठे हों तो।
जी।
लेकिन मैं वो शैम्पेन पीता हूँ। मैं मैं वो हाँ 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 मतलब कैजुअल ड्रिंक, मतलब इस तरह का आदमी हूँ।
अरे मतलब शैम्पेन। ओके ओके।
मुझे हार्डली को छोड़े हुए कई साल हो गए, चौदह पंद्रह साल हो गए।
लेकिन कभी-कभी किसी के घर पे गए तो अगर मान लीजिए बहुत ही करीबी है, जाना ही है, तो वहाँ पर अब ऐसा लगता है कि भाई ये आदमी जो है अफोर्ड नहीं कर सकता है, अगर मान लीजिए शैम्पेन, तो हम अपनी लेके ख़रीद के चले जाते हैं <laughs> या फ्रिज में रख देते हैं, ठंडी हो जाएगी।
जी।
नहीं तो फिर अगर मेरा कितनी बार मेरे स्पिरिचुअल प्रैक्टिस चल रही होती है तो कई बार जो है उसके साथ दखल ना हो तो नॉनवेज भी मैं छोड़ देता हूँ या फिर किसी तरीके का जो है द्रव्य पदार्थ भी छोड़ देता हूँ। जी, तो उस समय बिल्कुल फास्ट
तो आप आप मतलब यू आपको ये क्यों सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि आज के युग के अंदर जैसे मैंने पहले बोला नेगेटिविटी बढ़ी है, तो आप स्पिरिचुअली अपने आप को कनेक्ट करने का प्रयास करते हैं।
कई साल से है मेरा और ये बचपन से आ, मैं अध्यात्म के बचपन से अध्यात्म की तरफ मैं रुझान रहा है मेरा।
बचपन से? ये बड़ा कम होता है बचपन से।
नहीं, ब, ब, जीवन मृत्यु को लेकर के अगर आपके अंदर में सवाल उठने शुरू हो जाएं और आपका आपको उसका अंत उत्तर ना मिले, और कुछ लोगों को उत्तर बहुत जल्दी मिल जाते हैं, मुझे बहुत लेट मिला। पाँच साल छः साल पहले जब हमारे स्पिरिचुअल टीचर हमको मिले, हमारे स्पिरिचुअल गुरु मिले, तब से जो है एक ख़ास तरीके का अनुशासन जो है उसका पालन भी करता रहा मैं।
पर आपको बेनिफिट करा उसने?
मेरे ख्याल से आ, उसके बेनिफिट कई तरीके के हैं, आ, सिर्फ स्वास्थ्य उस नहीं है। आ, उसका बेनिफिट ये होता है कि आ, आप सिर्फ कर्म में विश्वास करना शुरू करते हो और बाकी सब चीज़ें फिर सेकेंडरी नहीं, वो ख़त्म हो जाती हैं। बाकी सारी अपेक्षाएं, आशाएं।
लेकिन एक एक सवाल आता है, because I am asking is this, कि आपको बहुत लोग आपको रोल मॉडल मानते हैं, तो बोलता है कि आदमी जब सक्सेसफुल हो जाता है तो सब इस तरह की बड़ी बड़ी बातें करने लग जाता है, तो आप क्या कहना चाहते
हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा। तो नहीं, देखिए वो अब पता नहीं बड़ा आदमी वो कब से मुझे मान रहे हैं, किस साल के बाद मुझे बड़ा आदमी मान रहे हैं।
हैं? <laughs> जी।
<laughs> अब तो तीस साल में गुजार चुका हूँ, तो मुझे ये पता करना होगा क्या क्या वो बड़ा आदमी मुझे नाइन्टी एट से मान रहे हैं जब सत्या रिलीज़ हुई थी, या वो बड़ा आदमी मुझे राजनीति से मान रहे हैं 2011 से, या फिर गैंग्स ऑफ वासेपुर के बाद बड़ा आदमी मान रहे हैं, या फिर फैमिली मैन के बाद बड़ा आदमी मान रहे हैं।
जी।
मैं ऐसा ही रहा हूँ और मैं ऐसे ही इसी तरह से जीवन पद्धति अपनी बनाई है और मैं इसी तरह से मैंने जीवन को जिया है। मैं कोई अनोखा काम नहीं करता हूँ, मैं एक अभिनेता हूँ, मैं वैसे ही एक अपना काम कर रहा हूँ जैसे कि आप पत्रकार हैं, अपना काम कर रहे हैं। मैं इसमें अलहदा अपने आप को मानता नहीं।
आपके बाबूजी ने आपका नाम मनोज कुमार एक्टर के नाम पे रखा क्योंकि वो उसके उनके फैन थे?
एक्टर के नाम <laughs> मनोज जी के नाम पे रखा था और मैं मनोज कुमार जी से जब भी मिला तो मैंने उनको यही बोला और बहुत आशीर्वाद भी दिया लेकिन उन्होंने। लेकिन बाबूजी ने नाम तो जब रखा था तब शायद मैं अकेला ही मनोज था बिहार में, लेकिन उसके बाद इतने मनोज हुए, इतने मनोज हुए कि आज मनोज पंचर वाला, मनोज चंपारण मीट वाला, मनोज लिट्टी वाला, मनोज मनोज होसी, मनोज होजियरी, मनोज क्लॉथ मर्चेंट, है ना, मनोज पान वाला, तो आपको बहुत मनोज मिलेंगे।
<laughs> जी। देखिए manoj bajpayee तो एक ही है।
<laughs> तो तो ठीक है, मनोज नाम बहुत कॉमन है बिहार में।
अच्छा, ये बाजपेयी यानी और बाजपेयी में मतलब ये करा क्यों आप?
ये दोनों एक ही है। ये नहीं नहीं, ये देखिए, ये जैसे
मैं कहीं पढ़ रहा था, उन्होंने लिखा हुआ था कि इसे को इस ये करने के बाद मनोज बाजपेयी की गाड़ी चल पड़ी।
नहीं नहीं, मेरे मेरे पिताजी का नाम की वाजपेयी की स्पेलिंग वही है जो मेरी है या जो मेरे भाई बहनों की है।
अच्छा,
तो इसमें कोई भी अंक ज्योतिष नहीं है, पहली बात समझिए। पहले मैं इस पर ध्यान नहीं देता था, आजकल मैं बहुत ही ज़्यादा कुछ सालों से मैं कहता हूँ भाई जब मेरे नाम की सही स्पेलिंग है वो लिखिए। तो बीच में लोग लिखते थे B A J P A I, फिर लिखते थे V A J P A Y double E, फिर लिखते थे V A J P A I, जिसका जो मन आया उसने लिखा।
नाम का
लेकिन लेकिन कुछ सालों से मैं ज़्यादा जोर देता रहा कि भाई जो मेरे पिताजी से सरनेम मैंने लिया है उसी को आप डालिए और उसी स्पेलिंग के साथ डालिए, तो वही है। एक कुछ लोग वाजपेयी लिखते हैं, जैसे विजय और विजय दोनों तो एक ही हैं, तो उसी तरह का वाजपेयी या वाजपेयी, वाजपेयी अटल जी वी ले वी वी लिखते थे, लेकिन बहुत सारे जो वाजपेयी हैं वो वाजपेयी लिखते हैं।
वाजपेयी वी लिखते थे, वाजपेयी लिखते थे,
जी, और सेम सेम एक ही जी।
पर है अर्थ एक ही है, सेम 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 ही अर्थ है। आपकी फिल्म के बारे में बात करते हैं, जो bhaiya ji फिल्म आ रही है, आपकी वाइफ ने इसको प्रोड्यूस किया है, इसमें आपकी रॉबिन हुड इमेज है,
<laughs> उसको कहते हैं कि मतलब वो विलन बोलता है तो वो क्या रॉबिन हुड है, तो उसका पंडित बोलता है रॉबिन हुड, रॉबिन हुड नहीं है, उसका बाप है वो। <laughs> तो एक ऐसा आदमी है जो समाज और गांव और परिवार को साथ लेके चलता है, और सबका कल्याण करने वाला आदमी है।
फैमिली मैन है
लेकिन जब उसका जो उसका पास्ट है वो उतना ही भयावह भी है उस आदमी का।
जी।
अब वो उस पास्ट में वापस नहीं जाना चाहता है, लेकिन कुछ परिस्थितियां ऐसी बनती हैं जहां पे वो क्या पास्ट पे जाएगा या नहीं जाएगा, ये आपको फिल्म देखनी पड़ेगी।
तो ये फिल्म थिएटर्स में रिलीज होगी 24 तारीख।
थिएटर्स में 24 तारीख को, थिएटर्स में जी 24 तारीख को थिएटर्स में रिलीज़ हो रही है और बहुत ही बड़े स्तर पे रिलीज़ हो रही है।
तो आपकी वाइफ आप पे she was kind enough as a producer और she was strict?
वो मैं, मैं नहीं, शबाना जो है वो क्या है उनका कि आ, वो सारे सवाल मेरे ऊपर ही खड़ा करती हैं।
अच्छा,
इतने पैसे क्यों लेते हो? <laughs> मैंने अरे भाई मैं बाकी जगह भी इतने जी इस फिल्म में, और जब उनको मैं हमेशा कहता हूँ इस फिल्म में देखो मैंने मेरे पैसे तुम लोगों ने कितने घटा दिए, तो ये इस तरह की जद्दोजहद और विवाद चलता रहता है परिवार में।
नहीं, इस फिल्म में आपने पैसे कहाँ लिए होंगे? मतलब तो इस बार पैसे कहाँ लिए होंगे आपने? वाइफ से कौन पैसे ले रहा है?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता है।
देने ही पड़ते हैं।
नहीं भाई, अपनी कंपनी में मैं एक्टर हूँ।
जी।
जी, वो इस बात का पूरा ख्याल रखा जाता है। जी।
एक घर से निकल के दूसरे घर में जाने।
ऐसा भी नहीं है, आजकल की आधुनिक महिलाएँ ऐसे नहीं नहीं मानती हैं।
<laughs> जी चलिए एक चीज़ और 2021 का साल आपके लिए कठिन साल था और आपके पिता दुनिया छोड़ के चले गए थे और तब आप उनके पास नहीं थे।
जी। जी। हम्म, हम्म।
आपको फ़ोन क्यों करना पड़ा था उन्हें?
मेरी छोटी बहन ने कहा, क्योंकि मैं जाता आता था दिल्ली और जाता था, तो और एक समय आया जब मेरे पिताजी पूरे आ, आ, जिसे कहें कोमा भी नहीं तो पूरे तरीके से बेहोशी की हालत में थे और डॉक्टर ने भी कह दिया था कि भाई आ, सब कुछ तो ठीक है, लेकिन फिर भी ये हालत है, तो हमें लगता है कि अब ये इनका जीवन जो है अब यहाँ पे ख़त्म हो चुका है, ये कभी भी जा सकते हैं। ये करते करते काफ़ी महीने गुजर गए और बहुत तकलीफ़ में थे वो।
अच्छा।
तो पूरा परिवार उनसे जाके बोलता था कि आप जो है शरीर छोड़ दीजिए, आप किस मोह माया में हैं। वो जबकि वो बेहोशी में थे और तब भी कुछ नहीं हो पा रहा था। मैं आता था, फिर दो दिन में चला जाता था और वापस शूटिंग पे, किलर सूप की शूटिंग कर रहा था मैं कोची से करीब चार घंटे दूर। तब मेरी बहन को अचानक ऐसा लगा, छोटी बहन को, कि मेरे पिताजी मेरे बहुत करीब थे, तो उनको लगा कि शायद ये मनोज भैया के आने का इंतज़ार कर रहे हैं।
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि भैया आप इनको बोलिए, आप इनको बोलिए, हम सब लोग बोलते हैं कि इतनी तकलीफ़ में हैं, अब ये शरीर छोड़ दें, क्योंकि हम हम लोगों से तकलीफ़ इनका देखा नहीं जा रहा है। और कुछ सालों से वो तकलीफ़ में थे। तब उन्होंने मुझे फ़ोन दिया और मुझे बोलना पड़ा मैं अपने पिता को कि आप, आप अच्छे पिता थे, आप आ, आप अच्छे बेटे थे, आप अच्छे दोस्त रहे, अच्छे पति रहे, आपने सब कुछ किया हम लोगों के लिए, आप अब ये शरीर छोड़ दो, अब ये मेरे ख्याल से अब आपकी आपकी आपका समय यहाँ पूरा हो चुका है, जो भी मोह माया है आप उसको छोड़िए, आगे का शरीर आपका इंतज़ार कर रहा है, आपको यहाँ से निकलना होगा बाबूजी।
ये आपने बोला।
तो मैं लगातार बात करता रहा और बात
हम्म। आपको अपने पिताजी को बोलना पड़ा अपना शरीर आप छोड़ दीजिए।
जी जी, ये मेरे लिए बहुत ही दुखद घड़ी थी, बहुत ज़्यादा।
किसी किसी भी किसी भी पुत्र के लिए, किसी भी बच्चे के लिए ये घड़ी बहुत बहुत कठिन है।
जी जी। और ठीक उसके बाद आपको वैन से निकलना है और जा कर के बहुत ही कठिन शॉट भी देना है। तो वहाँ से डिटैच होकर के मैं बोल करके फिर मैंने अपनी बहन को बोला कि मैंने बोला है, अब देखो क्या होता है, लेकिन मुझे सच में लगता है कि जाना चाहिए। वो भी कह रही है कि मैं हम लोग बहुत इनको तकलीफ़ देख करके रहा नहीं जा रहा है। और मैं अगले दिन सुबह मैं मेडिटेशन के लिए सुबह चार साढ़े चार बजे, साढ़े चार बजे या पाँच बजे मैं बैठा और मेरा फ़ोन वाइब्रेशन पे था, तो वाइब्रेट करना शुरू हुआ और सुबह का समय था, पौने पाँच, पाँच बजे का। और मुझे ये एहसास था कि इस समय कोई फ़ोन नहीं करता है मुझे।
पता नहीं क्या हुआ कि मैंने मेडिटेशन छोड़ दिया और मैंने फ़ोन की तरफ देखा तो मेरा छोटा भाई वो फ़ोन कर रहा था। मुझे एहसास हो गया। मैंने फ़ोन उठाया तो उसने कहा मनोज भैया निकल जाइए। मैंने कहा गए? तो उसने कहा हाँ बाबूजी चले गए।
आप, आपकी बात मान ली।
सो हाँ। मेरे लिए बड़ा कठिन, मैं उस वाक्य को ज़्यादा बात नहीं कर सकता, बड़ी परेशानी होती है।
मैं समझ सकता हूँ, मुझे भी बहुत, जब मैं आप बता रहे हो तो मैं खुद बहुत बहुत ज़्यादा, जिसे कहते हैं, मेरे पास भी अगला क्या पूछना है शायद मैं भूल गया हूँ, ब्लैक ब्लैंक आउट, ब्लैकआउट जिसे कहते हैं, वो इस तरह का हो जाता है।
हाँ। हाँ। जी। जी, जी। समझ जी, मेरा असिस्टेंट था जो वैन में था जब मैं उनको बोल रहा था, और मैंने अपने असिस्टेंट को दूर देखा तो मेरी बातचीत सुन रहा था और वहाँ पे वो ज़मीन पे बैठ करके दहाड़े मार के रो रहा था, मेरी सिर्फ बात सुन करके।
हाँ। जब
लेकिन चूँकि मैं बोल रहा था और मैं पूरे ईमानदारी से बोल रहा था और मैं बाबूजी की तकलीफ़ को सोच के बोल रहा था, तो मैं उतना डिस्टर्ब नहीं था। मैं सिर्फ था कि ये किसी तरह से अब इस तकलीफ़ का अंत हो इनका, ये चले जाए। <clears throat> उस समय मुझे नहीं लगा था कि उनके जाने के बाद मैं कई सालों तक उनको मिस करूँगा। और जब भी आप मित्र लोग जो है बोलते हो वाक़या, तो मेरे लिए बड़ी तकलीफ़ हो जाती है। जी जी।
वो कहते हैं ना कि आप तो बेटा सबको बोल सकते हो, लेकिन आपको बेटा कहने वाले दो ही होते हैं,
दो ही होते हैं बस जी, कोई और नहीं होता।
कोई और नहीं होता, कोई और नहीं होता, कोई नहीं रोक सकता आपको जब आप कुछ गलत कर रहे हो।
जी बिल्कुल।
बाकी सब तो आपको सिर्फ आपके पीछे बात कर सकते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल।
आपकी धर्मपत्नी भी एक पॉइंट तक रोकेगी, बच्चे भी एक पॉइंट तक रोकेंगे, लेकिन माँ बाप हक से रोक सकते हैं, हक से रोक सकते हैं।
बिल्कुल। और क्या, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। हम्म।
लेकिन आप डिप्रेशन में भी एक टाइम पे चले गए थे।
एक छोटे समय के लिए गया था मैं अमीश, मैं ज़्यादा समय तक डिप्रेशन में रहने वाला आदमी, मतलब मेरी फितरत नहीं, मेरी प्रवृत्ति नहीं है। वो एनएसडी के रिजेक्शन के बाद एक करीब एक महीने, मतलब बीस दिन के लिए मैं बहुत ही तकलीफ़ के दौर में था। मुझे समझ नहीं आता मैं क्या करूं, लेकिन दोस्तों ने बहुत सहारा दिया। और लेकिन मैं, मेरी फितरत ऐसी है कि मैं ज़्यादा समय तक दुखी नहीं हो सकता हूँ अपने आप को लेके। मैं वापस काम पे जाना मुझे अच्छा लगता है।
अच्छा, एक बात बताइए, जो मुझे समझ आ रहा है, आपको गिर के खड़े होने में मजा आता है,
हम्म हम्म। बहुत मज़ा आता है मुझे, और मुझे सबसे मज़ा आता है जब मैं गिरूं और आसपास वाले कहना शुरू कर दें कि अब वो ख़त्म हो गया, <laughs> तो मुझे बड़ा मज़ा आता है।
खत्म हो गया अभी।
क्योंकि मुझे बहुत सारे, बहुत सारे, एक बार नहीं आया।
अच्छा, प्रोफेशनल करियर में भी वो दौर आया जब
अगर आप मेरे पूरे की पूरी, आप मेरी, आ, मेरी, मेरा पूरा जो एक जीवन चरित्र देखें, चरित्र, हाँ, तो आपको पता चलेगा कि ये कई बार ख़त्म हुआ ये आदमी।
एक मेरी ऑब्जर्वेशन है, जी जी, एक मेरा ऑब्जर्वेशन है, आपकी सत्या आई, एक हाई पॉइंट आया।
हाँ। हाँ हाँ।
और मैं बताऊं, मैं बिल्कुल फिल्मों के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ता, लेकिन ये जो क्योंकि मैंने आपको देखा, जितना समझा, सत्य आई, आपका एक हाई पॉइंट आया, फिर आपका एक लो पॉइंट आया, राजनीति आई, आपका ज़बरदस्त हाई पॉइंट आया, आपने शानदार काम किया, उसके बाद फिर थम गया, फिर तो उसके बाद फिर एक उठान आया,
हाँ जी जी। हम जी जी। हाँ हाँ। जी। जी। जी जी। फिर थम गया। जी जी। फिर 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 सत्यमेव जयते सुपरहिट हुई तो थोड़ा उठान आया। वहाँ से जो सत्यमेव जयते और बाकी फिर उसके बाद सत्यमेव जयते के बाद फैमिली फैमिली मैन आ गई।
फिर तो फैमिली मैन उसके बाद।
तो उस समय से चीज़ें जो है अपना ठीक ठाक चल रही हैं।
पर एक टाइम था आपके पास भी काम नहीं था,
बिल्कुल ही नहीं था, बिल्कुल ही नहीं। सुबह उठ करके ना हाँ हाँ एक्टर बहुत बढ़िया है, लेकिन यार फ़िल्में नहीं चली उसकी।
बस सब कहते थे मनोज बाजपेयी एक्टर बहुत बढ़िया है।
फ़िल्में बहुत गलत चूज़ कर के तो होता है क्या कि जब चीज़ें चलती नहीं हैं तो उसमें मीन में निकालने वाले तो आ ही जाते हैं।
एक इंटरेस्टिंग मुझे, क्योंकि मैंने अटल जी को भी कवर कराया, वो अटल बिहारी वाजपेयी को, तो अटल बिहारी वाजपेयी ने पार्लियामेंट में एक बार ही बोला था कि ये सब लोग बोलते हैं कि बीजेपी पार्टी खराब है लेकिन वाजपेयी बहुत अच्छा है। बोले ये अच्छे वाजपेयी का तुम क्या कर रहे हो, मतलब उनको कोई प्रधानमंत्री बनने नहीं दे रहा था।
हाँ हाँ।
तो मनोज बाजपेयी एक्टर बहुत अच्छा है लेकिन कोई फ़िल्में नहीं दे रहा है,
हाँ हाँ। कोई फ़िल्म नहीं दे रहा, कोई काम नहीं दे रहा। हाँ तो वो ये ये एक मैं तो हमेशा कहता हूँ कि सत्या के बाद इंडस्ट्री तो सेलिब्रेट कर रही थी, लेकिन इंडस्ट्री को पता ही नहीं था कि इस आदमी का करना क्या है। ना ये विलन लगता है, ना ये हीरो लगता है, इसको दें तो क्या दें।
ना हीरो लगता है,
तो बाद में उनको लगा अरे विलन ही दे देते हैं, क्योंकि भाई हीरो को तो डिस्टर्ब नहीं कर सकते हो ना, तो विलन तो वो मुझे करना नहीं था। तो बहुत सारे समय तो मैंने काम को बस मना किया।
मना करा।
काम मना करने का मतलब है कि आप पैसा भी मना कर रहे हो। वापस से उसी किराए के जगह पे सत्या के बाद मैं सात साल तक, मैं आठ साल तक मैं किराए के घर पे रहा हूँ। ये जब मैं किसी को कहता हूँ तो बहुत सारे लोग विश्वास नहीं करते हैं। उस दौरान भी मैं बहुत बड़ा नाम हो चुका था, लेकिन बीच बीच में ही फ़िल्में करता था। कौन कर ली, शूल कर ली, अक्स कर लिया, जो जुबैदा आ गई, इस तरह से बीच बीच में ही फ़िल्में करता था ज़्यादा। और उन फ़िल्मों में गैप बहुत होता था, लेकिन ज़्यादातर समय तो ऐसी फ़िल्में आती थी जो मैं करना नहीं चाहता था।
आप एक्टर, आप बोल रहे थे आपको तो राजकुमार बना, बना दिया था एक फ़िल्म के अंदर, जुबैदा में आप राजकुमार थे और आपने बोला मैं राजकुमार जैसा दिखता नहीं हूँ।
हाँ, जुबैदा में, हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल। और देखते नहीं तो श्याम बेनेगल ने कहा ये ये रहे असली राजकुमारों के फ़ोटो, देख लो कौन ज़्यादा अच्छा दिखता है।
तो आप, अच्छा हीरोइन ने भी बोला था कि ये राजकुमार तो दिखते नहीं है, ऐसा कुछ था किस्सा?
नहीं, हीरोइन ने भी नहीं बोला था, क्योंकि श्याम बेनेगल इतने बड़े कद के हाँ निर्देशक हैं कि जिन जो कोई भी एक्टर उनके उनके डिसीजन के विपरीत नहीं सोच सकता है।
जी, बहुत बड़े डायरेक्टर। अच्छा, एक आपके पास कुछ किस्सा हो तो सुनाइएगा। कभी ऐसा हुआ है कि रोमांटिक सीन आपको करना पड़ गया हो और आप बड़े अनकंफर्टेबल हो गए हो?
हाँ हाँ, बहुत बार हुआ है। मैं हमेशा अनकंफर्टेबल होता हूँ रोमांटिक सीन करने में या इंटीमेट सीन करने में, बहुत ही अनकम्फर्टेबल।
मैं कहीं पढ़ रहा था, कहीं एक रोमांटिक सीन में आपके पेरेंट्स भी थे, बड़े आप फैमिली के लोग थे कुछ,
कुछ हाँ दोस्त यार तो, तो मैं थोड़ा सा काफ़ी मैं शर्मिला, बचपन से मैं बड़ा शर्मिला इंट्रोवर्ट रहा हूँ।
आप इंट्रोवर्ट थे बचपन से?
हाँ, बहुत नहीं, अभी भी अभी भी अब क्या है कि आप इंटरव्यू देने जाते हो तो बात तो करना है <laughs> बात आपको बुलाया है कि बात करने के लिए, और आप बात ही नहीं करोगे तो कैसे होगा।
अच्छा जी,
तो ये सब इंट्रोवर्ट और और शर्मीला, ये दोनों चीज़ें मेरे साथ साथ चलती हैं, दोनों ही साथ साथ चलती हैं। और अगर मैं बैठता भी हूँ किसी के साथ हो हा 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 करने के लिए, तो वही लोग होते हैं जो मेरे करीबी या इनर सर्कल के लोग होते हैं।
आप यारबाज हो?
हुआ करता था, क्योंकि जब तक यार हमारे जो है बेचारे सब बीस पच्चीस साल के, तीस साल के थे, तब तक यारबाजी हम लोगों ने बहुत किया। अब हम मिलते हैं तो बहुत ही आराम से मिलते हैं, लेकिन तब भी गाली गाली गलौज आपस में होती ही है।
जी। <laughs> तो अपने पुराने दोस्तों के साथ मिलने चले जाते हो आप बहुत?
नहीं, बहुत ज़्यादा, बहुत सारे दोस्त हैं जो हम लोग बहुत संपर्क में हैं और मेरे रामजस कॉलेज के दोस्त हैं जिनके साथ व्हाट्सएप ग्रुप है, एक दूसरे के घर के घरों की शादियां हम अटेंड करते हैं, मिलते हैं।
अभी भी?
अभी भी, अभी था मैं, अभी मैं पिछले दिनों मैं भोपाल में था, फिर मैं जय जयपुर में था, आ, सिर्फ उनकी शादियां अटेंड करने जाता हूँ।
अच्छा, एक बॉलीवुड के अंदर कोई बड़ा एक्टर छोटा एक्टर होता है?
हाँ, होता है ना सर, बड़ा स्टार और छोटा एक्ट और छोटा एक्ट, छोटा स्टार और छोटा एक्टर होता है, बड़ा स्टार और बाकी एक्टर होते हैं।
छोटा स्टार। अच्छा,
तो बड़ा स्टार जो है वो वो प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर होता है, बाकी सब जो है इधर उधर की मिनिस्ट्री मिली होती है।
होता है, एक डिफरेंस है जी। <laughs> लेकिन ओटीटी ने तो सब बराबर कर दिया है मामला।
देखिए,
ऐसा ऐसा पब्लिक को तो लगने लग गया है।
हाँ,
और मैं ये कोई स्टेटमेंट नहीं दे रहा, लेकिन रियलाइज कर रहा हूँ कि मुझे लगता है राजेश खन्ना जी बहुत बड़े सुपरस्टार रहे, अमिताभ बच्चन साहब सुपरस्टार रहे, सुपरस्टार रहे, शाहरुख खान बहुत बड़े एक्टर रहे, सलमान खान बहुत बड़े एक्टर रहे, अक्षय कुमार अच्छे एक्टर है, ऐसा नहीं है मतलब, लेकिन अब वो सुपरस्टारडम मुझे नहीं लगता शायद।
बिल्कुल। जी, बहुत बड़े, बहुत बड़े, बहुत बड़े। जी, नहीं सलमा सलमान जी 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 जी। आप सही कह रहे हो कि अब जो स्टार्स बनेंगे वो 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 सुपर स्टारडम को शायद नहीं देख पाएँ जो बाकियों ने देखा, क्योंकि उसका सीधा सा तरी सीधा सा है कि अब इतने सारे एवेन्यूज़ आ गए एंटरटेनमेंट के कि छोटे छोटे मोटे छोटे बड़े थोड़े स्टार हर एवेन्यूज़ पे आ गए। कोई यूट्यूब स्टार है, कोई टिकटॉक स्टार है, कोई इंस्टाग्राम स्टार है, कोई फेसबुक स्टार, तो आ, कोई रियलिटी शो का स्टार है, और सबको तवज्जो, सबको कैमराज जो हैं चेज़ कर रही हैं, अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हुई।
अपॉर्चुनिटीज बहुत मिली
ओटीटी पे इतने लोगों को काम मिल रहा है और वो इत घरों घर तक, लोगों लोगों तक पहुँचे हैं। जो ओटीटी पे एक काम जो पॉपुलर होता है, आप यकीन नहीं कर सकते हैं कितने लोग उसको देखते हैं।
नहीं, और अच्छा काम भी यार कर रहे हैं।
जो थिएटर में, थिएटर जो है या सिनेमा जो है थिएटर में, वो उसको सोच भी नहीं सकता है।
और एक टाइम होता था छोटा पर्दा बड़ा पर्दा, मतलब डिफरेंशिएट किया जाता था टीवी, और इस बात को बिल्कुल फैक्चुअली टीवी एक्टर्स को they were look down.
जी। जी जी ji, बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन आज के तारीख में आ, जैसे या every big star is on on OTT, every big star is on हाँ सोशल मीडिया।
Every big star is on TV, TV basically.
अभी अभी वो समय बदल गया। अभी ओटीटी ने आ, आ,
अच्छा, आपको रियलाइज होता है कि ओटीटी ने आपको एक मतलब एक नए एक नए स्टारडम पे पहुंचा दिया है?
मुकाम दिया। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि जब Why not, ये फैमिली मैन प्लस उसके बाद जितने काम किए मैंने लगातार जो जो मेरी फ़िल्मों को लोगों ने देखा, सीरीज़ को देखा, जो सारे सक्सेसफुल हुए, उसके कारण आ, मैं घरों घरों तक पहुंचा।
Do you realise it? डायल हंड्रेड साइलेंस टू
जी जो ये आपको north, south, east, west, overseas मैं कहीं भी जाता हूँ, सब न सिर्फ ये वाला काम लोगों ने देखा है, बल्कि पीछे जाकर मेरे काम को ढूंढ ढूंढ के देख रहे हैं। आप यकीन नहीं मानेंगे कि इस समय कौन मेरी फिल्म जो 99 में आई थी, आज कौन वापस जाके लोग देख रहे हैं, कौन को एक्सप्लोर कर रहे हैं, तो जी ट्रेंड कर रही है दोबारा।
ट्रेंड कर रही है दोबारा।
सत्या को लोग आप जो जनरेशन है ये वाला वो नहीं जानता है सत्या।
नहीं जानते,
सत्या कितनी कल्ट फिल्म थी, क्या कैसे उसने इंडस्ट्री को बदल दिया, लोग नहीं जानते हैं।
बहुत
तो ये जनरेशन जा कर के सत्या को देख रहा है। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है। आप यकीन नहीं मानेंगे, बहुत सारे लोग, मैं फ़्लाइट में जाता हूँ, एयरपोर्ट पे होता हूँ, पब्लिक प्लेस पे होता हूँ, इवेंट में होता हूँ, बहुत सारे लोग कहते हैं कि आपका वो फलां इंटरव्यू मैं देख रहा था, आपके सारे इंटरव्यूज़ हम लोग खोद खोद के देख रहे हैं। और तब मुझे एहसास हुआ कि मैं मेरे मेरे फिल्मों को तो छोड़िए, लोग इंटरव्यूज़ भी खोद खोद के देख रहे हैं, तो जो मैं बोल रहा हूँ उसको लोग बड़े गौर से सुन रहे हैं। तो मुझे उसको पूरे सिंसियरली मुझे इस चीज़ को भी अप्रोच करना चाहिए, क्योंकि जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं कोई गुंडे की तरह बात करता हूँ, लेकिन सडनली आपका अवेयरनेस होता है कि जो आप बोल रहे हो, जो अमीश से अगर मैं बात कर रहा हूँ तो ये लोग देखेंगे, और जो लोग अभी नहीं देखेंगे, हो सकता है कि वो दस दिन के बाद देखेंगे, यूट्यूब पे देख लेंगे वो, क्योंकि अब वो ये इन सब बातों को देख रहे हैं, उससे कुछ उससे कुछ समझने की कोशिश कर रहे हैं, उससे कुछ पाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये इंटरव्यू सिर्फ ऐसे ही नहीं है, ये किसी न किसी को अफेक्ट कर रहा है, प्रभावित कर रहा है।
सही आपने कहा कि कोई भी इंटरव्यू जो है वो अवेयरनेस को क्रिएट करता है। एक अवेयरनेस इस पे भी होनी चाहिए, स्ट्रगल क्या है, क्योंकि शायद हम व्यक्ति के सक्सेस को देते हैं, देखते हैं, हम manoj bajpayee को देख रहे हैं, हम अमिताभ बच्चन को देख रहे हैं, लेकिन उनके पीछे की मेहनत नहीं देख रहे। अमिताभ बच्चन ने भी बहुत बड़ी स्ट्रगल करी है, शायद कई लोगों को नहीं पता, कई लोग
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। और हर सफल व्यक्ति के पीछे का एक संघर्ष है, एक यात्रा है, मोर देन संघर्ष, एक यात्रा है जिसमें उसने बहुत कुछ खोया है और जिसमें उस उसने बहुत सारा अपमान सहा है, जिसमें वो ऐसी ऐसी परिस्थिति से गुजरा है कि उस परिस्थिति में अगर आप आप जाएं तो हो सकता है कि आप उस सपने को छोड़ दें। इस तरह की कठिनाइयों को सहा है। तो हर यात्रा जो है एक कहानी है और उसका हीरो वो व्यक्ति है। तो हमें उसकी यात्रा से सीखना चाहिए। जो सामने है, जो फाइनल प्रोडक्ट है, सिर्फ उस पर मत जाइए। फाइनल प्रोडक्ट देख करके गांव शहर मत छोड़िए। आप ये देखिए कि अगर आप वो बनना चाहते हो तो उसके पीछे की यात्रा करने के लिए क्या आप तैयार हैं?
आप उस यात्रा को पहले रिसर्च कीजिए और तब आप जांचिए कि क्या आपके अंदर में वो ऊर्जा है, सहने की क्षमता है, वो यात्रा करने की क्षमता है।
संघर्ष क्या है आपकी शब्दों में?
मेरे संघर्ष में बोलने में बड़ा हिचकिचाता हूँ, क्योंकि संघर्ष तो रिक्शा वाले का है ना, क्योंकि जो काम नहीं करना चाहता है उसको करना है, क्योंकि उसको जो रात को जो है ना रो, रोटी खिलानी है अपने बच्चों को या खुद रोटी खानी है, वो जब नहीं करेगा तो नहीं खा पाएगा। मेरे लिए हमारी बड़ी स्वार्थी या सेल्फिश सेल्फिश जर्नी रही है अपने सपने के लिए। हमने जो झेला, हमने हमने झेला ताकि हम कुछ पा सकें या अपने सपने को हम पूरा कर सकें। तो ये बड़ा सेल्फिश जर्नी है और अगर आप कुछ पाना चाहते हैं तो कुछ खोने के लिए भी तैयार रहना पड़ेगा आपको, और वो तैयारी हमेशा रहनी चाहिए उस कठिनाई से गुजरने की।
मतलब आप अपने पैशन को फॉलो कर रहे हैं तो
मैं अपने पैशन को फॉलो कर रहा था, उसमें संघर्ष नहीं हो सकता।
तो उस पर संघर्ष नहीं है।
संघर्ष का रियल मतलब तो भाई वो रिक्शा वाले से सीखिए, क्योंकि वो वो कर रहा है जो कोई नहीं करना चाहेगा अपने भले दिमाग में। वो इसलिए कर रहा है ताकि वो खाना खा सके, सर पे जो है एक तिरपाल लगा सके, प्लास्टिक की एक, एक चादर जो है लगा सके। तो संघर्ष उसी का है। बाकी हम सब लोगों ने अपने सपने को पाने के लिए, पैशन के लिए, जुनून के लिए हम अपने सब अपने ये ज़िद ठानी कि हम इस रास्ते जाएंगे।
जी, तो जुनून में, चलिए इसको थोड़ा दूसरे ढंग से लेते हैं, जुनून में जिद ज़रूरी है या पागलपन ज़रूरी है?
देखिए, जुनून तो अपने आप में पागलपन है, ज़िद बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। मेरे साथ में तो बहुत, मैं क्योंकि बहुत ज़िद्दी बच्चा रहा था, मैं तो माँ से इतनी मार खाई है सिर्फ ज़िदपने के कारण।
ज़िद्दी होना ज़रूरी है। जी।
जी, मेरी माँ मारती रहती थी, मैं हटता नहीं था। आप सोचिए, मेरे निशान पड़ जाते थे मेरे बदन पे, लेकिन मैं हटता ही नहीं था कि मुझे मारना जितना मार लो।
पर जब आपने बोला मैं एक्टर बनना चाहता हूँ तो बाबूजी ने क्या बोला?
बाबूजी ने कहा भाई जो भी करो पूरा सौ प्रतिशत देना, उससे कम मत देना। और हाँ, अभी कुछ देखिए, हमारे छः, उनके छः बच्चे थे और उनका कहना था कि मैं सिर्फ, मेरी एक ही शर्त है कि तुम सब के सब ग्रेजुएट हो जाओ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मेरे सारे बच्चे ग्रेजुएट हों, बाकी तुम लोगों को जो करना है वो करो, लेकिन खुद से करो, क्योंकि मेरे पास उतनी क्षमता नहीं है कि मैं छः को, छः के छः को सपोर्ट कर पाऊँ।
ही सपोर्टेड you.
मैं ज़्यादा से ज़्यादा अपनी बेटियों की शादी कर दूंगा, बाकी तुम लोगों को शादी करना है तो खुद करो। <laughs> तो ऐसा, ऐसा, ऐसे विचार थे उनके। मेरी माता डिक्टेटर थी, तानाशाह, बहुत बड़ी तानाशाह। <laughs> और मेरी और उनकी बिल्कुल नहीं जमती थी जब तक वो ज़िंदा रहीं। लेकिन शायद ये भी एक प्रेम था अपने तरीके का। अब मैं उनको बहुत मिस करता हूँ कि भाई मेरे साथ झगड़ा करने वाला चला गया है ना।
तो कहते हैं ना, जो माई होती है जो आप कितने भी बड़े हो जाओ तो बोल देती है मेरे सामने तो मत बोल तू।
<laughs> नहीं, मेरी माँ तो ऐसी थी कि उसके मरते तक, जब हॉस्पिटल में भी थी तो वो एक बार देख लेती थी गुस्से में किसी भी भाई बहन को, तो सबके सब पीछे हट जाते थे।
अच्छा, अक्सर बेटे जो हैं वो बाप से डरते हैं, आप माँ से डरते थे?
हाँ, माँ से मैं, क्योंकि मेरी माँ बहुत, मेरी माँ ने बहुत कूटा है, बहुत ज़्यादा कूटा है मुझे, बहुत ज़्यादा, मतलब खींच खींच के टांग टांग के वो मुझे हॉस्टल में रख के आई है मुझे।
अच्छा, आप अपने बच्चों के साथ, आज के युग के बच्चे हैं, स्ट्रिक्ट हैं
नहीं, मैं, मेरी बच्ची है वो, मैं बड़ा फ्रेंडली हूँ उसके साथ में, वो दोस्त है मेरी और हम लोग बातें करते हैं जब भी होते हैं। आ, नहीं तो वो खुद अपना जो है अपने मत, मतलब की कोई ओटीटी पे सीरीज़ देख रही होती है जब हॉस्टल से आती है तो, या कुछ काम निकालना होता है तो अपने बाप की तारीफ़ करना शुरू कर देती है। बहुत चालू चीज़ है वो।
<laughs> लेकिन you like to give all the luxuries to your family, आप अपने परिवार को सुविधा में रखना पसंद करते हैं।
देखिए जी देखिए, मैं, मेरे पिताजी हमको जितना दे सकते थे उन्होंने दिया ना, उन्होंने हमको ग्रेजुएट कराया।
I was reading somewhere. हम्म।
तो जिनके पास कोई रिसोर्सेज नहीं था, कोई क्षमता नहीं थी, उसके बाद भी आगे जाके छः बच्चों को उन्होंने सपोर्ट किया उनकी पढ़ाई में। तो मेरे पास भगवान ने सामर्थ्य दिया है तो मैं उस बच्ची को वो सारी चीज़ें दे रहा हूँ जिसको वो डिज़र्व करती है, एजुकेशन तक। हम, हम मेरी पत्नी और मेरा, हम दोनों का मानना है।
नहीं, पर मैंने पढ़ा कि कहीं पढ़ा या कहीं लिखा हुआ था कि आपने, आप अपने परिवार को बिजनेस क्लास में ट्रैवल कराना पसंद करते हैं, यू पर अच्छी लग्जरी जगह पे।
मैं जब जी मैं जब जाता हूँ छुट्टी पे, जी मैं छुट्टी पे जाता हूँ तब मैं, हम लोग का, हमारे परिवार का एक सहमति है आपस में कि जब हम छुट्टी पे जाएंगे तो हम पूरे कंफर्ट में चीज़ों को रखेंगे।
जी जी।
लेकिन उसके अलावा देखिए जब हम यहाँ पे ट्रैवल करते हैं तो कोई भी कोई भी एयरलाइंस जहाँ पे टिकट अवेलेबल है उसमें हम जाते हैं और उसमें कोई हमको दिक्कत भी नहीं होती है। आदमी के अंदर में इतनी क्षमता होनी चाहिए कि वो किसी भी परिस्थिति में खुश रहे, किसी भी परिस्थिति में।
वो ऋषि कपूर साहब का गाना था ना, किसी दिन हाथी ने किसी दिन घोड़ा, किसी दिन पैदल चलना जी, करना पति रे तेरा क्या कहना, सदा मगन में रहना जी।
हाँ, बस बस यही है, यही है। हम सदा मगन ही रहते हैं कि हम लोग अगर अल्मोड़ा में हम रहते हैं तो हम अल्मोड़ा में दिन दिन भर ट्रैकिंग करते हैं, पहाड़ों में घूमते रहते हैं। हम कोविड में फंसे थे, शूटिंग कर रहा था मैं, सारी यूनिट चली गई थी वहाँ से, अकेले हम, मैं और मेरा परिवार रहा। चार महीने रहे अमीश, चार महीने। उस समय जब हमने, हमारे कपड़े जो थे विंटर के थे, वो गर्मी आ गई और उसको काट काट करके हम गर्मी के ड्रेस बना रहे थे।
हाँ।
मेरी बेटी का जो है एक, एक ही शू लेके गई थी क्योंकि वो सात दिन के लिए गई थी छुट्टी मनाने के लिए, और मतलब उसके अंगूठे का, मतलब उसके जूते, जूता फट के उसका अंगूठा अंदर से झांक रहा था।
हाँ, ऑब्वियसली
लेकिन हम हमें कहीं बुरा नहीं लगा क्योंकि हमें लगा कि यार ठीक है, अच्छा अभी तो है, जीवन तो है, नीचे तो लोग लोग तड़प रहे हैं, त्राही मची हो, त्राहिमाम है पूरा।
जीवन तो है अभी फिलहाल तो। नहीं, कोविड बहुत ख़राब समय था पूरे विश्व के लिए, मुझे नहीं लगता कि शायद ऐसा ख़राब समय ईश्वर कभी किसी और को दिखाए।
जी जी जी।
लेकिन बात बहुत सारी हो रही है, तो फैमिली की बात हो रही है, आप फैमिली मैन हैं, तो ये जो आपकी और आपकी वाइफ का अफेयर हुआ, ये कैसे हुआ? मतलब हाउ?
एक हंसल मेहता की पार्टी में मिले थे हम लोग।
अच्छा।
जी जी, वहाँ से बातचीत का सिलसिला शुरू हुआ और मुझे उसी समय लग गया था कि आ, आ, मैं पता नहीं क्यों मुझे लगा कि इसके आगे अब नहीं देखना है।
अच्छा, इसके आगे अब नहीं देखना।
<laughs> जी जी जी।
एक सवाल, क्योंकि चुनाव चल रहे हैं और आपने राजनीति की फिल्म भी करी है, राजनीति फिल्म में बहुत शानदार एक्टिंग करी है, तो कभी सोचा है कभी कुछ खुद भी राजनीति में आऊँगा मैं?
रमेश, मैं हमेशा पच्चीस छब्बीस साल से क्या बात कर रहा हूँ, शायद लोग मानते भी नहीं हैं क्योंकि सबको लगता है कि अभी ये ऐसा बोल रहे हैं।
आप पूरे पॉलिटिकल मटेरियल हैं आप एकदम।
देखिए, मैं ना, आप लोग जो एनालिसिस करते हो ना, मैं आप लोगों से पहले मेरी एनालिसिस हो हुई रहती है, क्योंकि मेरा जिस परिवेश से आया हूँ वहाँ पे राजनीति जो है उस पर बातचीत जो है सुबह 24 घंटे का काम था, ठीक है।
जी बिल्कुल।
अखबार पढ़ना एक अनुशासन था, तो जी, जी अपने आप में सेफोलॉजिस्ट है।
वहाँ का वहाँ का हर व्यक्ति सेफोलॉजिस्ट है अपने आप में। जी।
तो और हम लोग पढ़ने लिखने वाले लोग, हम उस अनुशासन को, को पा, पालन करने वाले लोग, तो जाहिर सी बात है जब मैं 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 न्यूज़ चैनल बहुत कम देखता हूँ, यूट्यूब वगैरह देखता हूँ, या फिर मैं मान लीजिए ट्विटर वगैरह पर जाके कभी कभी कोई न्यूज़ देखता हूँ, चीज़ें आपके अंदर में कुछ समीक्षा चल रही है, आप चीज़ों को देख रहे हैं, आप बाहर निकलते हैं, लोगों से बात करते हैं, तो कुछ ना कुछ चीज़ें आप ग्रैस्प कर रहे हैं, क्योंकि आप जागरूक आदमी हैं। अब कान आँख तो नहीं बंद कर लेगा ना आदमी। और हमारी अपनी एक समीक्षा होती है जो कि हम अपने बंद कमरे में अपने दोस्तों वगैरह के बीच में आपस में जो है ना ज़ोर ज़ोर से आर्गुमेंट करते हुए हम लोग करते हैं। लेकिन इसका मतलब नहीं कि मेरा राजनीतिक कोई उद्देश्य है, मेरा कोई सपना ही नहीं है। मैं अपने आप को फिट नहीं पाता हूँ। मुझे किसी पॉलिटिशियन के साथ में अगर आप बिठा दो, मैं आधे घंटे के बाद मुझे सफोकेशन होने लगती है, मैं नहीं बैठ सकता, मैं वो जिंद, उस ज़िंदगी से रिलेट ही नहीं कर पाता हूँ। जैसे अगर उनको बोल दो किसी एक्टर के साथ आधे घंटे से ज़्यादा बैठने के लिए, उनको भी सफोकेशन होती है, मैं देख चुका हूँ। वो एक्टरों के साथ में ज़्यादा, अभिनेता वगैरह के साथ में ज़्यादा नहीं बैठ पाते हैं। किसी किसी पत्रकार को बिठा दो तो ज़्यादा से ज़्यादा उससे बा, बात करने का, हाँ तुमको क्या लग रहा है, अच्छा ये बात पूछ लेना ज़्यादा, अच्छा कैसे ये प्रसारित कब होगा, कैसे होगा, तो वहाँ उनका स्वार्थ होता है, तो आपको जो है कुछ ज़्यादा देर बिठा लेते हैं। हमको तो आधे घंटे से ज़्यादा नहीं बिठाते हैं वो, क्योंकि उनको लगता है क्या काम है हमारा, दिल्ली का काम है।
ये पत्रकार होता तो डेली का काम है, तो मतलब कभी पॉलिटिक्स में जाने के बारे में आपने कभी मन में ही नहीं है?
ये मैं आपके शो से फिर कह रहा हूँ, बिल्कुल ही नहीं है। तो आप मुझे संपर्क ही नहीं, क्योंकि हर विधानसभा में चुनाव में, हर लोकसभा चुनाव में सारी पार्टीज़ के लोग, सारे पत्रकार ये मुझसे पूछते रहते हैं कि भाई आओगे,
जी, पत्रकार काम तो पूछना है।
लेकिन लेकिन नेता <laughs> पार्टियों का काम तो नहीं है ना। मैं तो बोल चुका हूँ मेरा कोई उद्देश्य नहीं है।
एक चीज़ है, क्या आपको लगता है कि क्योंकि आपने सेफोलॉजी की बात करी तो एक सवाल पॉलिटिक्स के ऊपर पूछना ज़रूरी हो जाता है, तो आजकल का माहौल आपको कैसा दिख रहा है?
कैसे दिख रहा है मतलब इसका मतलब क्या?
मतलब मतलब कि मतलब क्या दिख रहा है चुनावों के अंदर, कुछ दिख रहा है आपको, कुछ महसूस हो रहा है?
ये कमाल का चुनाव हो रहा है।
कमाल का चुनाव हो रहा है,
यहाँ पे जो जनता है ना बोल ही नहीं रही है।
बोल ही नहीं रही है, एक्शन कर रही है सीधा।
वो क्या एक्शन करेगी नहीं, वोटिंग परसेंटेज देख कर भी आपको लगता है कि एक्शन भी नहीं हो रहा है।
ये तो पर आपको लगता है वोट डालना चाहिए जरूर,
देखिए वो तो प्रजातंत्र का पर्व है, आ, वोट देंगे तभी ये जिंदा रहेगा। पाँच पाँच साल में ये समय आता है, लेकिन वोटिंग परसेंटेज अगर नीचे जा रही तो उसका कारण क्या है मुझे समझ नहीं आ रहा है।
बहुत ज़रूरी बात।
क्या ये <laughs> क्या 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 ये तापमान है या फिर कुछ और कारण है, क्या है ये तो मैं नहीं जानता।
ये तो पार्टियों को भी समझ में नहीं आ रहा है, सब पार्टी अपनी तरफ मोड़ लेती है इसको।
मैं ग्राउंड पे काम करता नहीं हूँ, मैं तो आप ही लोगों के प्रोग्राम को देखता हूँ और ये बातें सब सोचने समझने की कोशिश करता हूँ।
हाल ही में कंगना रनौत पॉलिटिक्स में आ गई हैं, वो चुनाव लड़ रही हैं,
जी जी जी, उनको बहुत सारी शुभकामनाएं हैं मेरी तरफ से।
तो उनके लिए भी अगर उन्होंने बोला कि मनोज आओ मेरे लिए प्रचार करने के लिए, किसी किस किसी के लिए नहीं जाएंगे।
नहीं, मैं किसी के लिए प्रचार कर नहीं, किसी के लिए नहीं, नहीं, नहीं।
एक आखिरी दो सवाल हैं, और क्या आपको लगता है कि खास तौर पर बॉलीवुड जो शब्द है, नसीरुद्दीन शाह साहब ने एक बात बोली थी कि मुझे लगता है बॉलीवुड शब्द सही नहीं है।
बकवास शब्द है, इससे ज़्यादा मतलब अपमानजनक शब्द नहीं हो सकता है एक ऐसी इंडस्ट्री के लिए जो कई सालों से, मतलब one of the oldest industry है वर्ल्ड में, कई सालों से लोगों का मनोरंजन कर रही है और कई सारी कई महान महान कहानियाँ कह चुकी, महान महान क्रिएटिव लोग दे चुकी, उसको एक ऐसा नाम देना जो कि अपमानजनक साउंड भी करता है।
अच्छा,
और और मैं तो आप आप जैसे जितने भी एक्सपीरियंस जर्नलिस्ट लोग हैं, मैं हमेशा कहता हूँ कि अब आप ही लोग बदल सकते हो। आप लोग हिंदी फिल्म इंडस्ट्री बोलो, क्योंकि हिंदी की एक ही तो इंडस्ट्री है, हिंदी सिनेमा तो एक ही है ना।
हिंदी सिनेमा।
उसको उसको एक तोड़ मरोड़ करके हॉलीवुड के नाम पर एक अपमानजनक नाम दे दिया गया। पता नहीं जिसने भी नाम दिया होगा।
नहीं, ये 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 नाम किसने नहीं दिया। हम लोग पहले के टाइम पर ये हमारे देश में ये चलन था कि हम इतना इन्फ्लुएंस हो जाते थे कि उनका कुछ गलत चीज़ भी फॉलो करने लग जाते थे।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, हमारी
आज की हम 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 वो चीज़ें फॉलो करने लगते थे जो हमारे ट्रेडिशन में कभी थी नहीं।
नहीं नहीं बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। नहीं नहीं, वो फॉलो मतलब कॉपी पेस्ट होता था, फिल्म में कॉपी पेस्ट कर दी कर देते थे, इसकी वजह से बहुत सारे पत्रकार और समीक्षक नाराज़ भी रहते थे। लेकिन वो इतना बड़ा काम नहीं था कि आप अपने हिंदी सिनेमा को एक ऐसा अपभ्रंश दे दें कि इसी में बिमल रॉय साहब की इंडस्ट्री है सर।
मैं
ये राज कपूर की इंडस्ट्री है, आप समझ रहे हैं। ये ऐसे ऐसे महारथियों की इंडस्ट्री है ये। यहाँ पे दिलीप कुमार साहब हुए हैं, मोतीलाल साहब हुए हैं, भाई बलराज साहनी हुए हैं। यहाँ पे ऐसे ऐसे दिग्गज निर्देशक महापुरुष हुए हैं। हम बॉलीवुड का नाम दे करके हम सबका अपमान कर रहे हैं। मैं तो दरख्वास्त करता हूँ इसी यहाँ से बैठ करके आपसे, आपके ज़रिए मैं उन सब मीडिया के लोगों से भी कह रहा हूँ, शायद इंडस्ट्री इस नाम को नहीं बदल पाए, क्योंकि जब वो उसमें से भी बहुत सारी इंडस्ट्री के भी बहुत सारे नए जनरेशन के बच्चे बच्चियाँ जो हैं अब वो बॉलीवुड बोलने लगे। तो मैं सब, ये मेरा निवेदन है कि प्लीज़ इसको हिंदी सिनेमा बोलिए, क्योंकि हमारे पास एक ही सिनेमा है हमारी भाषा में, वो है हिंदी सिनेमा।
क्योंकि शुरू से देखा हो। जी। अच्छा, आखिर में ये एक रैपिड फायर राउंड है, तो कुछ कुछ सवाल आपसे मैं पूछूंगा।
हाँ हाँ,
राम गोपाल वर्मा या अनुराग कश्यप?
राम गोपाल वर्मा,
गैंग्स ऑफ वासेपुर या फिर सत्या?
सत्या।
कोंकणा सेन शर्मा या तब्बू?
तब्बू मेरी दोस्त है तो I go with Tabu.
अच्छा, आज के युग में रणवीर सिंह, रणबीर कपूर या पंकज त्रिपाठी?
Pankaj Tripathi.
Pankaj Tripathi. मैं नेताओं का किसी का नाम नहीं लूंगा कि कौन सा, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैं तो मैं नेता का नाम ही नहीं लूंगा, इसलिए इसलिए आपसे पूछ रहा हूँ कि आपको आज़ादी के बाद कौन सा नेता आपको इन्फ्लुएंस करता है, आपको लगता है कि जो प्रधानमंत्री भी रहा हो, कौन सा ऐसा नेता जिसको आपको लगता हो कि हाँ यार ये इस बंदे में दम था?
नहीं, चुनाव का माहौल है, देखो आचार संहिता लगी हुई है अमीश। अब प्रधानमंत्री ना भी रहे हो तभी चलेगा।
हाँ तभी हाँ, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रपति रहे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद
डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी जी, और हमारे हमारे इलाके से आते हैं तो एक एक अलग तरीके का मैं कनेक्शन देखता हूँ, और जिस तरीके से उनके कारण उस इलाके को जो महत्व मिला, जो राष्ट्रीय पटल पे उसका नाम हुआ उस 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 क्षेत्र का, ये उनके कारण ही हुआ।
जी,
और बड़े अनुशासन वाले आदमी थे, बड़े पढ़े लिखे आदमी थे। तो हम जब बड़े हो रहे थे तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के बारे में हमें कहा जाता था कि पढ़ो, हमें बोला जाता था कि इनके बारे में जानो, क्योंकि हमारे इलाके से, हमारे क्षेत्र से एक महापुरुष महापुरुष पर पैदा हुए थे।
बहुत लर्नेड, बहुत बहुत लर्नेड आदमी थे।
जी,
अच्छा, आमिर खान या शाहरुख खान?
दोनों, मतलब शाहरुख वैसे मतलब उसको जानता हूँ मैं, थो, थोड़ा बहुत जानता हूँ, मतलब हम लोग एक दूसरे को के साथ में एक डेढ़ साल रहे थे एक थिएटर ग्रुप में, तो जाहिर सी बात है कि मैं उसी का नाम लूँगा।
जी, चलिए, आपने हमें इतना समय दिया और काफ़ी दिल की बात करी, और मुझे भी उम्मीद है कि आपने भी मुझे अक्सर बड़ी हार्ड न्यूज़ पढ़ते हुए देखा होगा। इस तरह का संवाद
हमेशा डर लग रहा था कि अभी राजनीति वाली बात अमीश करेंगे और मैं इस अंधेरे में गायब हो जाऊंगा।
आज के युग का आपको कोई नेता पसंद नहीं है,
यार आज के युग में दिक्कत क्या है ना कि जैसे ही आप पसंद करना शुरू करते हो, फिर वो अगले दिन नहीं, अगले दिन जो है वो निराश कर देता है।
फंस जाते हो।
हर नेता के साथ यही होता है। तो इसीलिए मैंने, आप राजनीति, आप लोग पूछते हो ना राजनीति में जाओगे कि नहीं जाओगे, मैं कहता नहीं जाना है मुझे।
अब किसी ने राज्यसभा दे दी तो क्या करूँगे?
क्या करूँगा मैं?
मना कर दूँगे।
हाँ मतलब या देखो यार भैया, मैं तो सोच रहा हूँ कि अपने दस साल बारह साल के बाद आ, काम कम करके मैं ऋषिकेश में घर लूँ और वहाँ पे अध्यात्म में को अपना समय दूँ, है ना। मेरा मेरा मेरी बड़ी इच्छा है, दिली इच्छा है आ, कि मेरा जीवन समर्पित हो अध्यात्म की तरफ। आ, देखते हैं आगे क्या होता है भविष्य।
आप लिख लिखते भी हैं?
थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत, थोड़ा ऐसा कुछ लिखा नहीं कि मैं बोलना चाहूँ, लेकिन वो जो जो लिखता हूँ मैं वो बड़ा व्यक्तिगत होता है, वो सब वो सब चीज़ें डर।
कुछ लिखा, कुछ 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 बोलना चाहेंगे या कुछ कुछ मन में हो? कुछ मन में हो जिसको आप आखिर में बोलना चाहें हमारे दर्शकों के लिए?
मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि आ, आ, चुनाव का माहौल है, आ, मैं आपको खुश कर देता हूँ।
जी।
चुनाव का माहौल है, पाँच साल के लिए जो भी नेता चुनिए ऐसा चुनिए जो आपकी सोचता हो और जो इस देश के लोगों के बारे में सोचता हो और एक ऐसा देश बनाए जो इस विश्व में सबसे शांतिप्रिय हो, जो नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट सबको साथ लेके चले।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ आने के लिए और आपके साथ बात करके एक लर्निंग एक्सपीरियंस रहा मेरे लिए भी। और आप बहुत बहुत मेहनती, बहुत बहुत काबिल व्यक्ति हैं और ईश्वर आपकी रक्षा हमेशा करता रहे।
आपके लिए भी मैं यही दुआ करता हूँ और मैं आपसे कहूँगा आप सब परिवार और पूरे दोस्तों के साथ bhaiya ji 24 मई को ज़रूर जाइए देखने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और आपकी फ़िल्म हो और लोगों को बोलना पड़े देखने के लिए, देखिए आप जो हैं वो एक कल्ट एक्टर हैं और मैं सामान्य तौर पे नहीं बोलता, इसलिए बोल रहा हूँ आप हैं, इसलिए अब जब व्यक्ति अच्छा हो तो उसको थोड़ी तारीफ स्वीकार करनी चाहिए।
Thank you, thank you, thank you, thank you. नहीं, मैं स्वीकार कर रहा हूँ सर, मैं मैं सर झुका के स्वीकार कर रहा हूँ।
जी।
जी जी जी, thank you.
और आपकी फिल्म अच्छी चले। देखिए 24 मई को आपका नतीजा आएगा, 4 जून को नेताओं का नतीजा आएगा, तो दोनों का इंतजार है। चलिए, तो फिलहाल आपका धन्यवाद, आपका समय देने के लिए हमें धन्यवाद। Thank you.